हाय गाइस, आप सब कैसे हैं? आज हम बनाएँगे Aloochaattikki. सबसे पहले हम उबले हुए आलू लेंगे और उन्हें गरम-गरम ही छीलकर रेडी कर लेंगे। अब इन आलूओं को हम पोटैटो मैशर से अच्छे से मैश करेंगे। आप चाहें तो इन्हें कद्दूकस भी कर सकते हैं। अब इसमें मिलाएँगे हम थोड़ी सी धनिया, हरी मिर्च, नमक स्वाद अनुसार और अरारोट। सभी को अच्छी तरह से मिला लेंगे। अब इसमें हम एक चम्मच ऑयल डालकर अच्छे से आलू को मिला लेंगे। अब हम अपने हाथ पर थोड़ा सा ऑयल लगाएँगे और छोटी-छोटी टिक्कियाँ काट लेंगे। आप अपने साइज़ की कोई भी टिक्की बना सकते हैं। ये देखिए, हम इस तरह से सारी टिक्कियाँ बनाकर रेडी कर लेंगे। फ्राई पैन गरम करेंगे और उसमें हम रायते वाली बूंदी डालकर उसे रोस्ट कर लेंगे। ये काफ़ी क्रिस्पी हो जाएँगी और इन्हें बाहर निकाल लेंगे। अब उसी, उसी फ्राई पैन में हम थोड़ा सा ऑयल डालेंगे और थोड़ी-थोड़ी टिक्कियाँ करके तल लेंगे। जब ये एक साइड से हो जाएँगी तब हम इन्हें पलट लेंगे। ये देखिए, दोनों साइड से हमारी टिक्कियाँ हो गई हैं, सारी टिक्कियाँ रेडी हो गई हैं तलकर। चाट बनाने के लिए हम लेंगे दही, इसमें दो स्पून चीनी डालकर इसे मिला लिया है और इमली की मीठी चटनी, धनिया और बूंदी जो रोस्ट की थी वो बूंदी लेंगे, चॉप किया हुआ ऑनियन लेंगे। ऑनियन को हम बहुत छोटा-छोटा चॉप करेंगे और हम लेंगे ग्रेट किए हुई मूली। इस इमली की चटनी का वीडियो मैं पहले ही बना चुकी हूँ। वीडियो इसकी छोटी सी क्लिप स्क्रीन पर शो हो रही होगी और जो है इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, इसको ट्राई करना ना भूलें।
अब हम टिक्की को देंगे फाइनल लुक। एक प्लेट में रखेंगे दो टिक्कियाँ और उस पर डालेंगे इमली की मीठी चटनी और फिर दही, ऑनियन, रेडिश, हरी मिर्च, बूंदी और ये डाला चाट मसाला। अब इसमें डालेंगे फ्राई किए हुए कॉर्नफ्लेक्स। ये पूरी तरह से ऑप्शनल है, बाद में धनिया से गार्निश करेंगे। ये देखिए मेरी चाट बनकर एकदम रेडी है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर करें। मेरे चैनल पर अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। बेल आइकन ज़रूर क्लिक करें, इससे आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहेगा। Thanks for watching.